Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस वीडियो में हम पिछले छः महीने में यानी October दो हज़ार सत्रह से लेके इकतीस March दो हज़ार अठारह तक जो भी इंपॉर्टेंट लोग एक्सपायर हुए हैं उनमें हंड्रेड मोस्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे। याद रखिए, obituary पे जो क्वेश्चन आता है वो हमेशा इस तरह से नहीं आता कि फॉर एग्जांपल अब यहाँ पे श्रीदेवी का फोटो आप देख सकते हैं, तो क्वेश्चन कभी इतना ईजी नहीं आएगा कि श्रीदेवी का निधन हुआ बताइए ये कौन थी, एक्टर एक्ट्रेस, ऐसे नहीं आएगा। इसमें ये पूछ सकते हैं कि श्रीदेवी कहाँ से थी, तो श्रीदेवी थी तमिलनाडु से, तमिलनाडु राज्य से थी। या ये पूछ सकते हैं कि इनमें से आ, कौन सा व्यक्ति है जो अभी एक्सपायर हुआ है, आ, इसे कौन सा अवार्ड मिला था, या उनके नाम कौन सा कीर्तिमान था, इस तरह से भी पूछे जा सकते हैं। या अगर किसी ने कोई नोबेल प्राइज़ जीता हो या कोई इंपॉर्टेंट अवार्ड जीता हो, उस पर से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जरूरी होगी मैं आपको साथ साथ देता चलूंगा। तो हंड्रेड देखते हैं इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट obituary पिछले छः महीने की। StudyIQ के पेनड्राइव कोर्सेज उपलब्ध हैं। हमारी जो सेल है वो कल से स्टार्ट हो जाएगी ग्यारह तारीख से, तो ग्यारह तारीख से अठारह तारीख तक है हमारी सेल, आप इसका लाभ ले सकते हैं। हमारे बहुत सारे कोर्स आते हैं जिनसे आप घर बैठे तैयारी कर सकते हैं। S S C, bank P O, U P S C, defence exam, test series भी आती है। एक बार वेबसाइट हमारी विजिट करिए study I Q dot com. और अगर आपको इस वीडियो का पी डी एफ चाहिए तो study I Q dot com पर जाकर डाउनलोड सेक्शन में क्लिक करिए। आप इंस्टाग्राम पर मुझसे जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम पर मैं क्विज कंडक्ट कर रहा हूँ आजकल, तो मेरी I D है टायरलेस सोल, या फिर ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं गौरव गर्ग ट्रिपल एट। सबसे पहले बात करते हैं हनुमंत मोरेश्वर मराठे। इनको हम पॉपुलरली बोलते थे हा मो। हा मो ये मराठी एक लेखक और मराठी पत्रकार थे और इनके द्वारा एक किताब भी लिखी थी, निष्पर्णा वृक्षावर भार दुपारी। कुंदन शाह, आपने जाने भी दो यारो अगर फिल्म देखी हो, उसके डायरेक्टर थे ये। इसके अलावा कई इन्होंने टेलीविजन के शोज भी बनाए जैसे नुक्कड़, वागले की दुनिया इत्यादि, तो ये डायरेक्टर थे। पुरुषोत्तम लाल कौशिक एक पॉलिटिशियन थे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मिनिस्टर भी रह चुके थे केंद्रीय सरकार में। ये पर्यटन और नागरिक उड्डयन मंत्री थे मोरारजी देसाई सरकार में उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ उनासी तक। और इसके अलावा चरण सिंह जी की सरकार में ये सूचना प्रसारण मंत्री थे। सतीश चंद्र ये एक इतिहासकार थे, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के चेयरमैन थे पूर्व, और एन सी ई आर टी की जो मिडिवल इंडिया की टेक्स्ट बुक है उसके ऑथर भी थे सतीश चंद्र। रिचर्ड विल्बर ये पुलिट्जर प्राइज जीतने वाले एक कवि थे, पोएट थे। इन्होंने जो जिस पोएम के लिए, जिस कविता के लिए प्राइज जीता था वो पोएम थी दो, एक तो थिंग्स ऑफ the world, ये इनकी कविताओं का संग्रह, और दूसरा न्यू एंड कलेक्टेड पोएम्स, ये अमेरिका से थे। लेख टंडन एक्टर, राइटर और डायरेक्टर, और एक फिल्म थी आम्रापाली, आम्रापाली नाइनटीन सिक्सटी सिक्स की फिल्म थी जो भारत की तरफ से ऑस्कर में गई थी। पुण्य श्लोक दासगुप्ता ये एक कवि थे और पश्चिम बंगाल से ये कवि थे, और इनकी जो इंपॉर्टेंट किताबें हैं वो हैं कुआशार बागन और चंदर संगीत।
रॉय डॉट्रिस एक्टर थे, इन्होंने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। इन्होंने for the most characters voice by a single actor in an audio book, एक ऑडियो बुक में एक ही एक्टर ने सबसे ज़्यादा जो आवाज़ें निकाली अलग अलग चरित्रों की, अलग अलग कैरेक्टर प्ले करके, उसके लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड था। तो ये थे एक्टर रॉय डॉट्रिस। शमशेर खान एक भारत के बहुत ही प्रसिद्ध तैराक थे और ये भारत के पहले ओलंपिक स्विमर थे, यानी भारत की तरफ से स्विमिंग में सबसे पहले जो गए थे वो ओलंपिक्स में ये गए थे। इन्होंने नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के मेलबर्न ओलंपिक्स में भारत को रिप्रेजेंट किया था और ये आंध्र प्रदेश से थे। विलियम लोम्बार्डी ये एक शतरंज के खिलाड़ी थे और इन्होंने ये वर्ल्ड जूनियर चैंपियन भी थे और ये एकमात्र वर्ल्ड जूनियर चैंपियन है जिन्होंने इलेवन बाय इलेवन यानी साढ़े ग्यारह मैच जीतने वाला रिकॉर्ड बनाया था। ये एकमात्र वर्ल्ड जूनियर चैंपियन थे जिनका स्कोर परफेक्ट था इलेवन बाय इलेवन। शतरंज के खिलाड़ी विलियम लोम्बार्डी। साना इकबाल ये एक बाइकर थी और इन्होंने अड़तीस हजार किलोमीटर अकेले बाइक पे भारत की यात्रा करी थी और ये डिप्रेशन और सुसाइड के बारे में अवेयरनेस, जागरूकता फैलाना चाहती थी, लेकिन इनकी एक दुर्घटना में मृत्यु हो गई, तो ये बाइकर थी। फैट्स डोमिनो ये एक संगीतकार थे और इनके जो बेस्ट नोन सॉन्ग्स हैं वो हैं एंट that a Shem और ब्लूबेरी हिल। स्वामी माधवाश्रम जी महाराज बद्री काश्राम ज्योतिर्पीठ शंकराचार्य के ये एक पुजारी थे, एक पॉन्टिफ थे। गिरिजा देवी जी इनको ठुमरी की क्वीन बोलते थे, ठुमरी बनारस घराने की थी ये। इन्हें पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण मिले हुए थे और बहुत ही महान सिंगर्स में से एक। पुनाथिल कुंजाबदुल्ला ये एक लेखक थे, मलयाली भाषा में लिखते थे और एक लिटरेचरिस्ट भी थे, साहित्यकार थे। इनको केंद्रीय साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला था उनकी किताब आ, समर कसीला कल के लिए, स्मर कसीला कल के लिए इन्हें मातृभूमि साहित्य सम्मान भी मिला था। डॉक्टर एम वी श्रीधर ये एक क्रिकेटर थे, हैदराबाद रणजी प्लेयर और पूर्व B C C I general manager. Gautam Adhikari सब टीवी जो आता है उसके ये को फाउंडर और चेयरमैन थे और सब टीवी जो है ये भारत की पहली publicly listed television production company बनी थी जब ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्ट हुई थी नाइनटीन नाइंटी फाइव में। दीना वाडिया ये मोहम्मद अली जिन्ना की बेटी थी और ये नस्ली वाडिया जो वाडिया ग्रुप के हेड हैं उनकी मदर थी। मनु शर्मा मनु शर्मा एक लेखक थे, इन्हें हनुमान प्रसाद शर्मा बोलते थे, पद्मश्री जीत चुके थे, यश भारती सम्मान इन्हें मिला था। एक किताब है कृष्ण की आत्मकथा, वो भी इन्होंने लिखी थी। और प्रधानमंत्री मोदी ने जो स्वच्छ भारत आंदोलन में नवरत्न चुने थे उनमें से एक थे मनु शर्मा। अशोक खले ये एक साइकिलिस्ट थे, इन्हें किंग ऑफ the घाट बोलते थे। इन्होंने भारत को कई सारे अंतर्राष्ट्रीय जो साइकिल की रेस थी उसमें रिप्रेजेंट किया था।
कीर्ति निधि बिष्ट ये एक पॉलिटिशियन थे, नेपाल के तीन बार प्रधानमंत्री रह चुके थे। ये तीन बार नेपाल के प्रधानमंत्री थे और दो राजा दो राजा जब नेपाल के थे, किंग महेंद्र और किंग बीरेंद्र, उस वक्त ये ये नेपाल के प्रधानमंत्री थे। Justice V Khalid supreme court के जज थे और जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे। जगदीश मोहन ये जो किराना घराना है उसके सिंगर थे, इन्हें संगीत सरताज अवार्ड भी मिला था। इसके अलावा एक सिंगर और एक्सपायर हुए हैं जो वडाली ब्रदर हैं, उनमें दो हैं वडाली, एक तो प्यारे लाल वडाली और एक पूरनचंद वडाली। तो पूरनचंद वडाली हैं बड़े वाले भाई जिनके बेटे हैं लखविंदर वडाली, और छोटे वाले भाई प्यारे लाल वडाली एक्सपायर हो गए, तो ये भी आपको याद रखना है। कुंवर नारायण ये कवि थे, साहित्य अकेडमी अवार्ड जीता था इन्होंने और ज्ञानपीठ अवार्ड भी जीता था। इनकी मशहूर कविताओं का संग्रह है जिसे बोलते हैं कोई दूसरा नहीं। साहित्य अकेडमी अवार्ड चौबीस भाषाओं के लिए दिया जाता है। डैनियल हैगार्टी ये एक मोटरसाइकिलिस्ट थे और ब्रिटेन के थे, जो मकौ ग्रां प्री हुई थी चाइना में, उसमें इनकी मृत्यु हो गई। जस्टिस भगवती प्रसाद ये झारखंड हाई कोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायमूर्ति थे, चीफ जस्टिस थे और Gujarat state human rights commission, Gujarat का जो मानवाधिकार आयोग है उसके ये चेयरमैन थे। नैम सुलेमनोग्लू ये वेट लिफ्टर थे, भारतोलन भारतोलन करते थे। इन्हें पॉकेट हरकुलिस बोलते थे क्योंकि इनका कद बहुत कम था, तो पॉकेट मतलब छोटा, हरकुलिस जो है वो एक ग्रीक गॉड है, गॉड ऑफ पावर, तो पॉकेट हरकुलिस बोलते थे। और इन्होंने तीन ओलंपिक गोल्ड मेडल जीते थे टर्की के लिए। जान नोवोतना जाना नोवोतना ये एक चेक गणराज्य की टेनिस खिलाड़ी थी, इन्होंने सत्रह ग्रैंड स्लैम टाइटल जीते थे, बहुत ही महान खिलाड़ियों में से एक। हबीबुल्ला बस ये एक जूरिस्ट थे, ये तमिलनाडु के पूर्व एडवोकेट जनरल थे और अपोलो हॉस्पिटल्स के ये फाउंडर डायरेक्टर थे। ओम प्रकाश सराफ पत्रकार और नेता, ये first person in Jammu Kashmir who in his life time had decided to donate his body to the medical college. Jammu Kashmir के ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने uh, जब ये जिंदा थे तो ये डिसाइड कर लिया था कि जब इनकी मृत्यु होगी तो इनकी जो बॉडी है वो मेडिकल कॉलेज को रिसर्च वगैरह के लिए डोनेट कर दी जाएगी। पंडित नारायण राव बोदस ये ग्वालियर घराने के मशहूर सिंगर थे, मराठी नाट्य संगीत के लिए ये जाने जाते थे। डेविड कसीडी सिंगर, एक्टर और एक धारावाहिक आता था the partridge family, उसमें इन्होंने किरदार निभाया था, ये अमेरिका से थे। जस्टिस आदर्श सेन आनंद ये भारत के उनतीसवें चीफ जस्टिस थे, this is super important. और ये नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के पूर्व चेयरमैन थे और मद्रास हाई कोर्ट और जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के पूर्व चीफ जस्टिस भी थे। जॉनी हेलिडे ये सिंगर थे और इनको फ्रांस का एल्विस प्रेस्ली बोलते थे, फ्रांस का। ये रॉक एंड रोल और पॉप जॉनर के गाने गाते थे। माइकल वन ये रोमानिया के आखिरी राजा थे, रोमानिया के आखिरी राजा थे और रोमानिया से इन्होंने फासिस्ट रूलर एंटोनेस्यू को हराया और इनकी कंट्री का जो नाजी से अलायंस था उसको खत्म करा उन्नीस सौ चवालीस में। अली अब्दुल्ला सलेही ये यमन के पूर्व प्रेसिडेंट थे, यमन के पूर्व प्रेसिडेंट थे।
लालजी सिंह ये वैज्ञानिक थे, बहुत महान वैज्ञानिक। इन्हें father of D N A fingerprinting in India बोलते थे। वैसे डी एन ए फिंगरप्रिंटिंग का आविष्कार किया था एलेक जेफरी ने, सर एलेक जेफरी, लेकिन भारत में डी एन ए फिंगरप्रिंटिंग में काम किया था सबसे ज्यादा लालजी सिंह ने। ये centre for cellular and molecular biology Hyderabad के पूर्व डायरेक्टर भी थे, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के पच्चीसवें वाइस चांसलर भी थे और पद्मश्री इन्होंने जीता था। लालू चीबा ये दक्षिण अफ्रीका के एक फ्रीडम फाइटर थे और ये पूर्व एक प्लाटून कमांडर भी थे military wing of the African National Congress. Banwari Lal Joshi एक पॉलिटिशियन थे और उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली और मेघालय के पूर्व गवर्नर थे। ब्रूस मैकेंडलेस ये एक अंतरिक्ष वैज्ञानिक थे, ये आ, अमेरिका से थे और ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने स्पेस में आ, एक तरह से फ्लोटिंग किया था। बॉब गिवेंस ये एक कार्टूनिस्ट थे, कार्टून बनाते थे और एक मशहूर कार्टून बग्स बनी वो इन्होंने ही बनाया था और ये अमेरिका से थे। Ashok Mattoo sports administrator, hockey India के पूर्व president, first president in fact, सबसे पहले प्रेसिडेंट ये थे और इंडियन अमेच्योर बॉक्सिंग फेडरेशन के सोलह साल तक प्रेसिडेंट रहे और लॉस एंजलिस में जो ओलंपिक खेल हुए थे नाइनटीन एटी फोर में वहां पे और नाइनटीन एटी एट में जो सियोल ओलंपिक्स थे उसमें ये भारत के शेफ ड मिशन थे। लॉस एंजलिस में दोबारा ओलंपिक खेल होंगे दो हज़ार अट्ठाईस में। अनवर जलालपुरी जी ये कवि थे और इन्होंने भगवत गीता को उर्दू में ट्रांसलेट किया था। होशंग दादीबा अमरोली वाला ये एक क्रिकेटर थे और पांच बार रणजी ट्रॉफी इन्होंने मुंबई के साथ जीती थी, ये बैट्समैन थे। नितिशा नेगी फुटबॉल खिलाड़ी थी, बहुत ही कम उम्र में इनकी डेथ हो गई और जो पैसिफिक स्कूल गेम्स एडिलेड में भारतीय टीम गई थी उसकी भी ये उसमें ये मेंबर थी। डॉक्टर दलजीत सिंह भारत के सबसे प्रतिष्ठित आंखों के डॉक्टरों में से एक और इन्होंने प्लाज्मा स्कैल्पेल टेक्निक का आविष्कार करा था जिससे ग्लूकोमा और कैटरेक्ट की सर्जरी संभव हुई। इन्होंने लेंस इम्प्लांट भी स्टार्ट करे और इन्हें पद्मश्री और डॉक्टर बी सी रॉय अवार्ड भी मिला था। राधा विश्वनाथन ये एक कार्नेटिक सिंगर थी और ये एम एस सुब्बुलक्ष्मी जी की बेटी थी, राधा विश्वनाथन। जॉन यंग ये एक अंतरिक्ष वैज्ञानिक थे, इन्होंने जो पहली स्पेस शटल फ्लाइट थी वो उनके कमांडर ये थे। ये एकमात्र नासा के अंतरिक्ष वैज्ञानिक थे जो स्पेस में गए थे, जेमिनी, अपोलो और स्पेस शटल प्रोग्राम में, तीनों में। और ये पहले आ, आ, ऐसे अंतरिक्ष वैज्ञानिक थे जो स्पेस में छह बार गए थे। एयर मार्शल असगर खान ये पाकिस्तान एयरफोर्स के पहले नेटिव कमांडर इन चीफ थे और ये सबसे कम उम्र के भी वहां पे पाकिस्तान एयरफोर्स के यंगेस्ट हेड थे। पैंतीस की एज में सिर्फ ये पाकिस्तान एयरफोर्स के हेड बन गए थे।
तत्सुरो टोयोडा, ये टोयोटा कंपनी के पूर्व प्रेसिडेंट और जो टोयोटा का विस्तार करा उसमें इनकी काफ़ी बड़ी भूमिका थी, जापान से थे। पीटर सदरलैंड, ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के पहले डायरेक्टर जनरल थे। मैं रिपीट करता हूं, जैसे आज रोबर्टो अजावाडो डायरेक्टर जनरल हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के, इसी तरह से ये पहले डायरेक्टर जनरल थे डब्ल्यू टी ओ के और ये जी ए टी टी के आखिरी डायरेक्टर जनरल थे। European Commission for Competition, former European Commissioner for Competition भी ये थे, पूर्व अटॉर्नी जनरल थे आयरलैंड के और यू एन स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव थे इंटरनेशनल माइग्रेशन के। तो काफी बड़ी सारी उपलब्धियां। ब्रिगेडियर कपिल मोहन, इन्होंने जो शराब थी ओल्ड मॉन्क वो बनाई थी, पद्मश्री इन्हें मिला था। मोहन मियाकिन लिमिटेड कंपनी के ये चेयरमैन थे। बलदेव राज, बलदेव राज बहुत ही महान वैज्ञानिक, National Institute of Advance Studies Bengaluru के डायरेक्टर थे पूर्व, और ये Indira Gandhi Centre for Atomic Research Kalpakkam nuclear power plant आपने सुना होगा, उसके भी पूर्व डायरेक्टर थे। सक्षम यादव, काफी कम एज में इनकी डेथ हो गई। ये एक पावर लिफ्टिंग करते थे, पावर लिफ्टर थे, अगेन जो वेट उठाना होता है भारोत्तोलन वो करते थे। सुखचैन सिंह चीमा, ये द्रोणाचार्य अवार्डेड थे और ये पहलवान थे, रेसलर थे। उन्नीस सौ चौहत्तर के जो तेहरान एशियन गेम्स हुए थे उसमें भारत के लिए इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। पंडित बुद्धदेव दास गुप्ता, ये एक सरोड प्लेयर थे, इन्हें संगीत महासम्मान और बंगा विभूषण मिला था, पद्म भूषण भी इन्हें मिला था। क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि पंडित बुद्धदेव दास गुप्ता कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे, या कोई खिलाड़ी है तो कौन सा खेल खेलते थे इत्यादि। जो जो वाइट, ये बास्केटबॉल खिलाड़ी थे और दो बार ये एन बी ए चैंपियन थे बॉस्टन सेल्टिक्स टीम के साथ। इन्होंने अमेरिका की जो मेंस बास्केटबॉल टीम थी जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था उसके भी ये सदस्य थे। नाइनटीन सिक्सटी एट के जो समर ओलंपिक हुए थे उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। एन वी शंकरन, ये पत्रकार थे, इनको ज्ञानी शंकरन भी बोलते थे, ये तमिलनाडु से थे। लेस्ली हार्डिंग पी डी ई, ये एक मेघालय के एक अफसरशाह थे, मतलब सरकारी ऑफिसर थे। इन्होंने भगवत गीता, रामायण, महाभारत और उपनिषद को खासी लैंग्वेज में कन्वर्ट करा था, जो मेघालय की एक लैंग्वेज है, तो ये लेखक थे। अनिंद्य सेन गुप्ता पत्रकार थे, इंडियन जर्नलिस्ट एसोसिएशन के सेक्रेटरी और जो प्रेस क्लब है कोलकाता का उसके छह बार सेक्रेटरी थे। चांदी लहिरी, ये एक कार्टूनिस्ट थे, कार्टूनिस्ट आनंद बाजार पत्रिका में ये काम करते थे। एवा मुखर्जी बहुत एक प्रसिद्ध एक्ट्रेस थी, देवदास, डिटेक्टिव नानी जैसी इन्होंने उसमें रोल किए थे धारावाहिक में और मूवीज में। हॉनसेन लिंगदो, ये एक एंटरप्रेन्योर थे, फिलैंथ्रोपिस्ट थे, मेघालय से थे ये। इन्हें सिल्वर एलिफेंट अवार्ड मिला था उस वक्त के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी द्वारा। जिमी आर्मफील्ड एक फुटबॉल के खिलाड़ी थे इंग्लैंड के, इंग्लैंड नेशनल टीम के।
गुरचरण सिंह कलकत, ये एक एग्रीकल्चर साइंटिस्ट थे। भारत में जो हरित क्रांति आई थी उसमें इनका बहुत बड़ा योगदान था। ये भारत के पूर्व एग्रीकल्चर कमिश्नर थे। पद्मश्री पद्म भूषण इन्हें मिला था। पंजाब स्टेट फार्मर कमीशन के चेयरमैन भी थे और पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर भी थे। फ्रांसिस्को नूनेज ओलिवेरा, ये दुनिया के सबसे बूढ़े व्यक्ति थे। इनकी उम्र थी जब ये इनकी डेथ हुई एक सौ तेरह वर्ष। ये स्पेन के थे। कलामंडलम गीतानंदन, ये एक डांसर थे और एक विशेष डांस होता है जिसको बोलते हैं ओतान थुलाल, ये वो वाला नृत्य करते थे, उसके आर्टिस्ट थे। इसके अलावा इन्हें वीर श्रृंगला और तुलाल कलानिधि सम्मान मिला था। ये पहले आर्टिस्ट थे जिन्होंने तुलापदा कचेरी नाम का एक म्यूजिकल डिपिक्शन किया था तुलाल आर्ट का, और ये केरल से थे। डॉक्टर सोनम दावा लोनपो, ये चीफ एग्जीक्यूटिव काउंसलर थे और चेयरमैन थे Ladakh autonomous hill development council के। डी एन सहाय एक नेता थे और ये छत्तीसगढ़ के पहले गवर्नर थे। इसके अलावा त्रिपुरा के भी ये गवर्नर रह चुके थे। सुधा कर्माकर, ये मराठी फिल्मों की एक एक्ट्रेस थी और इन्होंने जो चिल्ड्रंस थिएटर है मुंबई में उस उसकी उन, शुरू किया था उसे, और इसको बोलते हैं बाल रंगभूमि लिटिल थिएटर। माधवूर वासुदेवन नायर, ये डांसर थे कथकली के, कथकली के बहुत बड़े जीनियस थे, पद्म भूषण इन्हें मिला था। कथकली और मोहिनीअट्टम ये दोनों केरल के डांस हैं। आसमा जहांगीर मानवाधिकारों के लिए लड़ती थी, वकील थी बहुत बड़ी, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट थी, सिविल लिबर्टीज के लिए लड़ती थी। इनको पाकिस्तान की आयरन लेडी बोला जाता था। जोहन जोहेंसन, ये एक संगीतकार थे आइसलैंड के। इन्होंने गोल्डन ग्लोब भी जीता था the theory of everything के लिए। The theory of everything जो है ये स्टीफन हॉकिंग की लाइफ पे एक फिल्म बनी थी। मुजफ्फर हुसैन, ये पत्रकार थे, पद्मश्री ने मिला हुआ था। लोकमान्य तिलक जीवन गौरव पुरस्कार भी इन्हें मिला था मराठी महाराष्ट्र की सरकार द्वारा अपनी पत्रकारिता में योगदान के लिए। बोला बुल्ली रमैया एक पॉलिटिशियन थे, एलुरु आंध्र प्रदेश से चार बार सांसद, पूर्व केंद्रीय मंत्री और एच डी देवेगौड़ा सरकार और आई के गुजराल सरकार में ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट थे कॉमर्स के लिए। रूड लुबर्स, ये सबसे ज्यादा लंबे समय तक रहने वाले नीदरलैंड के या हॉलैंड के प्रधानमंत्री थे और United Nations High Commissioner for Refugee भी थे पहले। ये ये एक पॉलिटिशियन थे। डॉक्टर बी के गोयल बहुत ही बड़े एक दिल के डॉक्टर, कार्डियोलॉजिस्ट थे और कार्डियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के पूर्व प्रेसिडेंट भी थे। इन्हें पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण सारे मिले हुए थे। एम एस अनंतरमन, ये एक म्यूजिशियन थे। इन्होंने एक अपना ही वायलिन का तरीका ईजाद किया था जिसको बोलते हैं Parur style of style of violin, तो ये उसके एक्सपोनेंट थे, Parur style of violin. Ram Swaroop Sharma, ये एक नेता थे और रासलीला जो एक फोक थिएटर है उसमें इनका प्रचार किया, प्रसार किया इन्होंने, पद्मश्री इन्होंने जीता था। इनको हम रास आचार्य भी बोलते थे।
सुरेश सेठ ये इंदौर के पूर्व मेयर थे, इन्हें इंदौर का शेर बोलते थे, शेर इंदौर। भानु शास्त्री ये एक पॉलिटिशियन थे, भारतीय जनसंघ के फाउंडिंग मेंबर में से एक थे और खादी बोर्ड के चेयरमैन थे। टी एस आर सुब्रमण्यम बहुत इंपॉर्टेंट है, एक अफसरशाही में थे ये, ब्यूरोक्रेट थे, कैबिनेट सेक्रेटरी थे पूर्व, और एक T S R Subramaniam committee बनी थी जो भारत में एजुकेशन को कैसे अच्छा किया जाए उस पर बनी थी। इन्होंने किताब भी लिखी थी India at turning point the road to good governance. Kunwar Bai एक सौ छह साल की ये महिला थी, छत्तीसगढ़ से और धमतारी डिस्ट्रिक्ट से थी ये। वहाँ पे इन्होंने अपनी बकरियां बेच के एक टॉयलेट बनवाया था, तो इसीलिए इनको जो स्वच्छ भारत अभियान है उसका शुभंकर, उसका एक एम्बेसडर बनाया गया था। नीलाभ मिश्रा पत्रकार थे, ये नेशनल हेराल्ड के एडिटर इन चीफ थे। Justice S Rathnavel Pandian supreme court के पूर्व जज, इसके अलावा national commission for backward classes के पूर्व चेयरमैन और ये तमिलनाडु से थे। शंकराचार्य जयेंद्र सरस्वती ये ये सिक्सटी नाइन्थ ये उनहत्तरवें पॉन्टिफ थे कांची कामाकोटी पीठम, कांची मठ। डाविडे अस्तोरी ये इटली के फुटबॉल खिलाड़ी थे, सिर्फ इकतीस साल की उम्र में इनकी डेथ हो गई और ये जो फ्योरेंटीना टीम है उसके कैप्टन भी थे और उसके डिफेंडर थे। जावेद अबीबी ये भी मानवाधिकारों के लिए लड़ते थे, खासकर जो दिव्यांग लोग हैं उनके लिए लड़ते थे, उनके अधिकारों के लिए लड़ते थे। तो ये national centre for promotion of employment for disabled people के डायरेक्टर थे, डिसेबिलिटी राइट्स एक्टिविस्ट, और he was also the at the global chair of disabled people international. T Thomas Hindustan Unilever और बिजनेस स्टैंडर्ड के पूर्व चेयरमैन थे। प्यारेलाल वडाली, वडाली ब्रदर्स जो सिंगर हैं उनमें ये छोटे भाई थे, बड़े भाई का नाम है पूरन चंद वडाली और बहुत ही फेमस सिंगर थे पंजाब से। सर जॉन सल्स्टन ये एक जीव वैज्ञानिक थे यू के से, इन्हें नोबेल प्राइज मिला था फिजियोलॉजी में, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के लिए ये जाने जाते थे। चुंग जाए सुंग दुनिया के पूर्व वर्ल्ड नंबर वन बैडमिंटन खिलाड़ी थे और ये साउथ कोरिया से थे। शिवाजी दास गुप्ता एक ब्रॉडकास्टर थे, बेसिकली फुटबॉल मैच में कमेंट्री करते थे ये, और ईस्ट बंगाल फुटबॉल क्लब ने इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया था ब्रॉडकास्टिंग में। ये पहले भारत के कमेंटेटर थे जिन्होंने एक फुटबॉल मैच में कमेंट्री की थी, बाहर के फुटबॉल मैच में। जयेंद्र नाथ चतुर्वेदी ये दिल्ली पुलिस के पहले कमिश्नर थे और ये उत्तर प्रदेश के डी जी पी भी रह चुके थे। रंजन रॉय पत्रकार थे, टाइम्स न्यूज नेटवर्क के चीफ थे। सर can Dodd एक कॉमेडियन एक्टर यू के के थे और इन्हें the last great music hall entertainer बोलते हैं। टी आर चंद्रदत्त एक सामाजिक कार्यकर्ता, इनको हम दत्त मैश बोलते थे। ये जो थ्रिसुर में centre of science and technology for rural development है उसके डायरेक्टर थे, जिसको बोलते हैं कॉस्टफोर्ड। केदारनाथ सिंह एक कवि थे, इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार सब मिले हुए थे। इसके अलावा जे एन यू में हिंदी डिपार्टमेंट के चेयरमैन थे, जो जिसे बोलते हैं department of Hindi language.
लेस पाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पुलित्जर प्राइज जीत चुके थे अमेरिका से, बहुत ही ज़्यादा ये एक ब्रेव जर्नलिस्ट थे। लिंडा ब्राउन एक मानवाधिकारों के लिए लड़ती थी, सिविल राइट्स एक्टिविस्ट थी और अमेरिका में जो भेदभाव होता है रंग के आधार पर उसको काफ़ी हद तक खत्म करने में इनका काफ़ी बड़ा योगदान था। सो ये थे हंड्रेड मोस्ट इंपॉर्टेंट ओबिचुअरी पिछले छः महीनों के, और I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करिए। और एक बार जाने से पहले आपको मैं बता देता हूं कि हमारे जो पेन ड्राइव कोर्स की सेल है वो कल से स्टार्ट हो रही है ग्यारह तारीख से, और ये चलेगी अठारह तारीख तक। Thanks for watching.